मेरी अपनी सबकी है ये। मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती। आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें। हर मुश्किल का हल है सुझाती, जीने की एक राह दिखाती, अंधियारे में राह दिखाती। आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें।
दर्शकों नमस्कार। दूरदर्शन छत्तीसगढ़ के सजीव प्रसारण के साथ एक बार फिर हम आपसे रूबरू हैं, आपके मुखातिब हैं। कार्यक्रम आपका अपना जाना पहचाना आपकी बातें, और कार्यक्रम की आज की इस कड़ी का जो विषय है वो हम आप सभी से जुड़ा हुआ है। विषय है उपभोक्ताओं की समस्याएँ और उनका कानूनी समाधान। तो विषय महत्वपूर्ण है, अपने टीवी सेट्स के करीब आ जाइए। अगले 25 मिनट हम इस विषय से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुंचाने वाले हैं और इसके लिए हमारा सौभाग्य है, हमारे साथ स्टूडियो में हैं श्री गौतम चौरड़िया जी। आप हैं अध्यक्ष राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग रायपुर छत्तीसगढ़ से। सर आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, और हम आभारी हैं कि आपने इस कार्यक्रम के लिए हमें समय दिया।
नमस्कार नैयर साहब, नमस्कार। जी।
आ, विषय पर आने से पहले एक राज्य उपभोक्ता विवाद तो समझ में आता है, प्रतितोष आयोग एक ऐसा शब्द था जो मैं अपने दर्शकों के लिए पहले उसको स्पष्ट चाहूँगा कि प्रतितोष आयोग से क्या संबंध।
सब इसका इंग्लिश नाम है रेड्रेसल कमीशन।
जी।
जैसे किसी को हम अनुतोष देते हैं कोई बात का, उसको रिलीफ देते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
ये वास्तविक रूप में जो क्षति किसी व्यक्ति को हुई है, उपभोक्ताओं को, किसी सामान को या सेवाओं को खरीदने में, तो उसको उस स्थिति में वापस लाना, उसके नुकसान की भरपाई करना, उसको जो क्षतियाँ हुई, मेंटल एगोनी हुई है, मानसिक संताप हुआ है, या उसको लिटिगेशन कास्ट हुई है, वो सारी की सारी उनको उपलब्ध कराना, ये अनुतोष का प्रतितोष है, मतलब जो उसको एक्चुअल पोजीशन लॉस जो हुआ उसके स्थान पर लाना।
जी जी। जी जी जी। जी। तो दर्शकों अब आते हैं महत्वपूर्ण विषय के साथ जो आज के इस कार्यक्रम का है कि उपभोक्ताओं की समस्याएँ और उनका कानूनी समाधान। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है कि उपभोक्ताओं को ये मालूम होना चाहिए कि कानूनी समाधान की सुविधा है, हम उसके बारे में कितने जागरूक हैं, कितने अवेयर हैं, ये आपको खुद तय करना है। सर मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि उपभोक्ता से क्या तात्पर्य है और उसके अपने क्या अधिकार हैं।
उपभोक्ता की बहुत सरल और सीधी परिभाषा है कि जो हम किसी चीज़ का मूल्य चुकाकर सेवाओं को खरीदते हैं या कोई वस्तु खरीदते हैं, यह उपभोक्ता हो गया।
जी। हम्म।
कानूनी दृष्टि से जो उपभोक्ता की परिभाषा है, जो कि उपभोक्ता कमीशन में या जिला कमीशन में केस लाने के लिए चाहिए, वह व्यापारिक नहीं होना चाहिए।
जी।
लाभ अर्जित करने के लिए व्यवसाय करने वाले नहीं आ सकते, जो अपने स्वयं के उपभोग के लिए या अपनी संस्था के उपयोग के लिए लाते हैं, वो उपभोक्ता माने जाएँगे।
हम्म, हम्म। ठीक है जी।
जी।
और अ, मतलब इसका ये हुआ कि जैसे एक व्यापारी अ, थोक दुकान से सामान खरीद रहा है, रिटेल में उसको बेच रहा है, वो इस उपभोक्ता की श्रेणी में नहीं आते, वो नहीं आते हैं।
उपभोक्ता श्रेणी में जो व्यवसाय कर रहे हैं वो नहीं आएँगे। नहीं जी।
चलिए, बहुत अच्छी बात बताई आपने। अब अधिकारों की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारे अधिकार क्या हैं।
देखिए, आप जब कोई चीज़ मूल्य देकर, कोई प्रतिफल देकर खरीदते हैं, तो आपका अधिकार नैसर्गिक रूप से होता है कि जो आपने मूल्य चुकाया है, जिस वस्तु या सेवा के लिए चुकाया है, वह आपको उस रूप में मिले जिसके लिए आपने भुगतान किया है।
हम्म। हम्म।
जैसे कि किसी ने कहा कि आपने कोई सामान खरीदा, उसने एक डिस्क्रिप्शन दिया कि ये क्वालिटी की चीज़ है, तो उस क्वालिटी की है या नहीं, उस वज़न की है या नहीं, मूल्य सही लिया जा रहा है या नहीं लिया जा रहा है, उसमें गुणवत्ता में कोई नुकसानदेह चीज़ तो नहीं है, टाइम बार कोई चीज़ तो आपको नहीं बेच रहा है जिसकी समय सीमा समाप्त हो चुकी है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
ऐसे उस वस्तु से जुड़ी हुई सारी चीज़ों के गुण जो उन्होंने बताए हैं, जो कंटेंट्स आपको बताए हैं, वो सारे आपके अधिकार में आते हैं, आपको प्राप्त करने का है।
सर, एक महत्वपूर्ण बात जो अभी आपने बताई कि आप जब कोई चीज़ खरीदते हैं, उसका जब मूल्य चुकाते हैं, एक समय था जब हमारे यहाँ वस्तु विनिमय होता था, फिर मुद्रा विनिमय शुरू हुआ, उसमें भी ये था कि हम दुकान पे पहुँचते हैं, खुद पैसे देते हैं, चीज़ खरीदते हैं, उसकी एक्सपायरी डेट और उसकी क्वालिटी वगैरह खुद जांचते परखते हैं। वर्तमान दौर में एक बहुत महत्वपूर्ण बात ये सामने आ रही है कि ऑनलाइन मार्केटिंग का ज़माना है। आज बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ हैं जो ऑनलाइन मार्केटिंग कर रही हैं, मेडिसिन से लेकर के सारी चीज़ें आपको घर बैठे मुहैया करा रही।
जी
वहाँ पर उपभोक्ता बहुत बड़ी ठगी का शिकार हो रहे हैं और ऐसे उपभोक्ताओं का बहुत बड़ा वर्ग है। उनके लिए क्या कानूनी प्रावधान है, किस तरह से वो ऑनलाइन ठगी के जो शिकार हुए हैं वो इसका कंपनसेशन ले सकते हैं?
ये 2019 का जो उपभोक्ता अधिनियम आया है, नया कानून, और उसके बाद जो रूल बने हैं, ये सब इन चीज़ों को कवर करते हुए बनाए गए हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल मार्केटिंग का ज़माना है, ऑनलाइन मार्केटिंग का ज़माना है, और अधिकांश बच्चे, पढ़े लिखे लोग आज सब उसी पे परचेजिंग कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो सबसे पहले तो उपभोक्ता को जागरूक होना चाहिए कि मैंने जिस जगह से सामान खरीद रहे हैं, वो जिस प्लेटफॉर्म से सामान खरीद रहे हैं, वो प्लेटफॉर्म सही है या नहीं।
हम्म। जी, जी।
क्योंकि कई बार यह है कि जिस प्लेटफॉर्म से खरीद रहे हैं वह प्लेटफॉर्म एक्चुअली रियल में है नहीं, फर्जी कंपनियां हैं, फर्जी लोग हैं, या जिन्होंने फ्रॉड करना है वैसी कंपनियां बना रखी, मिलती जुलती कंपनियां।
हम्म। जी, जी, जी। हम्म।
मैं किसी का नाम नहीं लूँगा।
हम्म, हम्म।
जैसे मान लीजिए कि ए ने कोई कंपनी बनाई है, वो जिनाइन कंपनी है, सही कंपनी है, लेकिन उसी से मिलती जुलती एक, एक कंपनी जो फ्रॉड करने के लिए बनी है, तो उपभोक्ताओं को उसके सारे चीज़ें चेक करना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म।
जब वो कंटेंट्स देखें उसको तो वेरीफाई करें जिस साइट पर जाकर वो ले रहे हैं माल, वो वेबसाइट करेक्ट है या नहीं है, उसके जो कंटेंट्स बताए गए हैं उसके सही है नहीं।
हम्म।
कई बार उसके डिटेल्स रहते हैं, जहाँ आप परचेस करते हैं उस कंपनी के पूरे डिटेल्स रहते हैं कि जीएसटी वगैरह नंबर है कि नहीं उसके, उसके टेलीफोन नंबर करेक्ट है कि नहीं है, वो उसमें अवेलेबल रहते हैं।
जी जी जी। हम्म।
तो आपको परचेस करने के पहले सबसे पहले ये चेक करना चाहिए ऑनलाइन ऑर्डर करने के पहले कि हम जहाँ पर ऑर्डर कर रहे हैं वो सही है या नहीं।
सही है कि नहीं?
दूसरी चीज़ कि आप जिस चीज़ को ऑर्डर कर रहे हैं उसके बारे में जो कंटेंट्स वो बता रहे हैं वो चीज़ें, सब चीज़ें आप पहले एक बार देख लें, उसकी टर्म्स कंडीशन को ज़रूर देख लें।
देख लें।
कई बार क्या होता है, हम जल्दबाजी में सामान खरीदते हैं और फिर टर्म्स कंडीशन नहीं देखते। मान लीजिए मैंने कोई सामान खरीदा, उसमें वो कह रहे हैं कि अगर सामान में कोई डिफेक्ट होगा तब हम रिप्लेस करेंगे, अदरवाइज उसके अलावा और किसी चीज़ में रिप्लेस नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे जी।
तो आप जो टर्म्स कंडीशन के अनुसार खरीदते हैं उससे आप बंधे हुए हैं।
हम्म।
आप अनुबंध जब करते हैं, अनुबंध भी उनका लीगल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई कंपनी मनमानी शर्तें आप पे थोप दे।
जी जी। जी जी बिल्कुल सही।
अगर कुछ ऐसा एक्स्ट्रा शर्तें थोप रही हैं, जैसे मान लीजिए कि उन्होंने कहा कि आपने पैसा जमा किया और हम पर ये सामान इतने दिन में पहुंच गया, उसके बाद आपने वापस नहीं किया तो हम आपको पैसा नहीं देंगे, लेकिन आपने भेज दिया और उनको नहीं मिला किसी कारण से, पोस्टल कारण से, ये करने के कारण से, तो वो इनकार नहीं कर सकते कि आपने टाइम से आपने टाइम से भेज दिया, ये होना जरूर।
हम्म। हम्म। भेज दिया।
टर्म्स एंड कंडीशन को ज़रूर पढ़ें, उस शर्तों को देखें और उस संस्था जो विक्रेता है उसके बारे में थोड़ी जानकारी करने के बाद ही परचेज ऑर्डर करें।
जी जी। तो दर्शकों में बहुत महत्वपूर्ण बात चौरड़िया जी ने बताई है कि आप कभी भी अगर किसी कंपनी से, जो आजकल आम चलन में है, आप ऑनलाइन मार्केटिंग कर रहे हैं, इन बातों का ध्यान रखें कि कंपनी बाकायदा जेन्युइन है या नहीं, रजिस्टर्ड है या नहीं, और उसकी जो टर्म्स कंडीशन है उसको ज़रूर ध्यान दें। उसके बाद ही आप जो हैं अपना आ, सामान बुक करें और उसके बाद अगर कोई कंप्लेंट होती। सर, मैं आप चूँकि आपकी उपस्थिति है और महत्वपूर्ण बात यह भी है कि जो सारी चीज़ें जानते हैं, सारी चीज़ों से अवेयर हैं, बावजूद इसके वो भी ठगी का शिकार हो जा रहे हैं, क्योंकि कंपनी से हमारे तक सामान आते आते बीच में उनके जो भी डिलीवरी बॉयज़ हैं, जो भी हैं, उनकी वजह से भी कई बार आदमी को नुकसान उठाना पड़ता है। मैंने मोबाइल बुक किया, पता लगा मेरे पास सिर्फ डब्बा पहुंचा, उसमें मोबाइल है ही नहीं। तो उस स्थिति में वो व्यक्ति क्या करे, डायरेक्ट कंपनी के साथ में कैसे डील कर सकता?
आ, मैं जहाँ तक सोचता हूँ इसमें कि आपने कोई सामान खरीदा और उन्होंने भेजा है, आपको डिलीवरी दे दी गई और आपको फ्रॉड हुआ है, आप इमीडिएट उस सारी चीज़ों के वीडियोग्राफ्स बना लें, फोटोग्राफ्स बना लें और जिस डिलीवरी बॉय ने दिया है उसके सामने अगर खुल जाए तो बहुत अच्छा है, और नहीं खुला है तो बाद में भी आप उससे डिलीवरी लेने के बाद वो सारी चीज़ों को लिख कर उस संस्था को कंप्लेंट के फोरम्स रहते हैं उनके, बहुत सी जो अच्छी कंपनियां हैं उनके वो इमीडिएट कंप्लेंट फोरम हैं, उनके मोबाइल नंबर हैं, ईमेल रहती हैं, व्हाट्सअप्स रहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आप जितने शीघ्रता से हो उन्हें अवगत कराएं, क्योंकि जागरूकता इसकी सबसे पहले रखना है कि जब हो तत्काल करें।
जी। सबसे पहली शर्त। हम्म।
अब मान लीजिए आज आपको डिफेक्टिव माल मिला और दो महीने या तीन महीने बाद कहते हैं कि मुझे डिफेक्टिव माल मिला है, तो उसको विचार करने में थोड़ी सी असुविधा होगी, क्योंकि आपकी तत्परता जरूरी है कि आपको जब मिला उस समय आपने देखा तो तत्काल क्यों नहीं की।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
दूसरी चीज़ कि किस कोरियर से भेजा है, उस कोरियर को भी उससे जोड़ा जा सकता है कि उसने जब माल डिलीवर किया, उसने जब लिया तब तो पूरा पैक था, सील था, और आपको जब दिया गया तो कुछ डिफेक्टिव है, टूटा फूटा है, तो उस समय तत्काल उस बात को जांच करना चाहिए।
हम्म।
और इस स्थिति में आपको क्षतिपूर्ति करना कंपनी की ज़िम्मेदारी है कि अगर आपको माल नहीं मिला है जैसा उन्होंने कहा था, क्योंकि डिलीवरी देना तक माल सही होना उनकी ज़िम्मेदारी है, तो वो अगर नहीं करते हैं तो क्षतिपूर्ति भुगतान के लिए उत्तरदायी है।
हम्म। जी जी। सर, आपने बहुत अच्छी बात बताई और दर्शकों बहुत महत्वपूर्ण बात बताई है कि आप जितनी जल्दी इस तरह के घटनाओं पर त्वरित कार्रवाई करेंगे वो उतनी ज़्यादा असरदारक होगी और आपका जो नुकसान है वो कम से कम या बल्कि यूँ कहना चाहिए कि होगा ही नहीं, अगर आप जागरूक हैं, सतर्क हैं तो। अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि इसके लिए क्या कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं जो पूरी करनी चाहिए और उपभोक्ताओं को इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए? क्या कुछ उसके फॉर्म्स भरे जाते हैं, क्या उसकी कुछ फीस देनी पड़ती है?
जैसे कि आपने कोई ऑनलाइन मंगाया या मार्केट से कोई सामान ख़रीदा, मैं उपभोक्ताओं से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, मेरी प्रार्थना है, क्योंकि हम भारत में रह रहे हैं और देश भी हमारा है और हम लोग जो सरकार को टैक्स देते हैं तो उससे हमारा देश बहुत अच्छे से विकास करता है।
हम्म।
आप अभी देख रहे हैं कि जीएसटी की वसूली से देश के कितना इंफ्रास्ट्रक्चर पे विकास हो रहा है।
हम्म।
हम कई बार अपने छोटे से लाभ के लिए बिना टैक्स दिए, बिना बिल लिए सामान खरीदते हैं।
हम्म। यस।
जब आप कोर्ट में या कमीशन के सामने आते हैं तो आपको एक सबूत देना होगा कि मैंने ये माल इस व्यक्ति से इस दर पे इस गुणवत्ता के साथ खरीदा है और ये वारंटी उसमें मेंशन है, क्योंकि बिल में वारंटी भी मेंशन रहती है।
बिल्कुल।
अगर आपने नहीं लिया और टैक्स बचाने के लिए आप सिर्फ ओरल ले आए हैं तो आपको रिलीफ देने में असुविधा होगी।
हम्म।
तो मैं उपभोक्ताओं से यही निवेदन करूंगा कि कोई भी सामान खरीदें, नियमानुसार खरीदें, टैक्स पटाकर खरीदें और उसकी रिसीट को संभाल कर रखें, बिल्स वगैरह जो भी मिलते हैं।
जी।
और उसमें आपने जो मांगा है, कई बार व्यापारी वारंटी नहीं लिख रहा है, आपको ओरल कह रहा है कि मैंने वारंटी दे रहा हूँ, तो उन सब के डॉक्यूमेंट्स आप उनसे ज़रूर लें, क्योंकि आप विश्वास पे मत कीजिए काम को, आपको कोर्ट में अपनी चीज़ों को दस्तावेज से ही प्रमाणित करना है।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल। दर्शकों, बहुत महत्वपूर्ण बात कि आप विश्वास ज़रूर कीजिए लेकिन सतर्क रहिए, सावधान रहिए। आज का जो दौर है उसमें आपकी थोड़ी सी लापरवाही आपका नुकसान कर सकती है। चौरड़िया जी से इस विषय पर हमारी चर्चा जारी रहेगी। एक छोटा सा विराम हम लेते हैं और तुरंत हाजिर होते हैं।
वंदे मातरम वंदे मातरम। सुजलां सुफलां मलयज शीतलां सस्यश्यामलां मातरम। वंदे मातरम वंदे मातरम। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीम्।
सुहासिनीं सुमधुरभाषिणीं सुखदां वरदां मातरम्। वंदे मातरं वंदे मातरम्।
दर्शकों, विराम के बाद एक बार फिर हम हाजिर हैं। कार्यक्रम आपकी बातें चल रहा है, विषय है उपभोक्ताओं की समस्याएँ और उनका कानूनी समाधान। हमारे साथ हैं श्री गौतम चौरड़िया जी, आप हैं अध्यक्ष राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग रायपुर छत्तीसगढ़ से। सर, एक बार पुनः आपका स्वागत है।
जी जी।
ब्रेक पर जाने से पहले हम ऑनलाइन मार्केटिंग की बात कर रहे थे, जो जिसमें किस तरह से नुकसान हो रहे हैं, उसका भरपाई कैसे की जा सकती है। जब ऑनलाइन मार्केटिंग की बात चली है तो यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण विषय और है जो आपसे मैं जानना चाहूँगा अपने दर्शकों के लिए। आजकल ऑनलाइन बैंकिंग फ्रॉड्स जो हैं वो इतने ज़्यादा हो रहे हैं कि लोग डर गए हैं, किसी का कोई अननोन कॉल आता है तो वो उसे भी नहीं उठाते हैं।
बहुत ज़्यादा हो रहे हैं।
तो ये जो बैंकिंग फ्रॉड हो रहे हैं उसके लिए बैंक ने अपनी तो जो व्यवस्थाएँ हैं वो तो की हुई हैं, लेकिन बावजूद उसके कई बार लोग ये बोलते हैं कि साहब हमारे साथ हुआ लेकिन हमें उसका कंपनसेशन नहीं मिला, हमने सब कुछ किया जैसा कहा गया, तो उसकी वो शिकायत कहाँ करें? बहुत जानकार लोग भी इस बारे में उतने अवेयर नहीं हैं, तो कैसे किया जाए उसको?
तो जो फ्रॉड हो रहे हैं, ऑनलाइन फ्रॉड हो रहे हैं, वो कुछ तो लालच देकर हो रहे हैं कि हमें आपको ये अवार्ड मिला है, आप ये इन्फॉर्मेशन भेजिए, आपका बैंक अकाउंट नंबर भेजिए, आप एक रुपया हमको भेजिए, वन रुपीज़ भेजिए, हम उसके बाद आपको कॉल बैक करते हैं।
हम्म। जी जी। हम्म।
ओटीपी भेज रहे हैं, आप ओटीपी शेयर कीजिए।
यस यस।
आपने देखा होगा कि कई एडवर्टीजमेंट आरबीआई कर रही है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कर रही है, और समाचार पत्रों में भी ये विज्ञापन आ रहे हैं कि आप किसी भी ऐसे कॉल को अटेंड न करें जिसमें ऐसी इन्फॉर्मेशन लालच दिया जा रहा है, या आपसे कोई आपकी इन्फॉर्मेशन जैसे कि ओटीपी मांग रहे हैं, आपके बैंक डिटेल मांग रहे हैं, या किसी लिंक को क्लिक करने के लिए कह रहे हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। जी। हम्म। हाँ, यस।
अगर आप लिंक को क्लिक करते हैं तो आपके इन्फॉर्मेशन अकाउंट्स वगैरह सब डिटेल जा सकती है।
जी।
तो एक तो अनावश्यक कॉल जो अननोन है, जिनको आप जानते नहीं हैं, अनावश्यक रूप से अटेंड न करें। फिर जब कोई भी इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है, आप इस तरह की कोई भी इन्फॉर्मेशन है, के वाई सी करेक्ट करना है, इस नाम से मांगी जाती है, आपको ये इनाम मिला है, आपके बैंक अकाउंट को अपडेट करना है, बहुत से ऐसे गलत जानकारियाँ देकर आपसे आपके सारे डिटेल्स लेते हैं।
यस। जी जी।
तो पूरे देश में ये सब फैलना चाहिए, यानी विज्ञापन के माध्यम से भी और आपके सबके माध्यम से, कि कोई भी लिंक को क्लिक ना करें जो इस तरह के लिंक आ रहे हैं आपको, क्योंकि अननोन लिंक है, मेलवेयर के यूज़ कर रहे हैं वो लोग और उसके का माध्यम से आपकी राशि कर लेते हैं।
हम्म।
मान लीजिए आपने सबसे एक रिक्वेस्ट ये भी है कि अपने मोबाइल नंबर को हमेशा एसएमएस से बैंक से जोड़िए।
आप उसके शिक हम्म। जी जी।
कोई भी इंफॉर्मेशन आपके बैंक से अमाउंट विड्रा होती है, निकाला जाता है, तो आपको एसएमएस मिलता है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आपने एसएमएस नहीं ले रखा है या मोबाइल नंबर को कांटेक्ट नहीं कर रखा है तो इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी और आपके अकाउंट से पैसे निकलते जाएँगे, बार बार निकलते जाएँगे, आपको पता नहीं चलेगा।
पता नहीं चलेगा जी।
तो जैसे ही आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि मेरा पैसा विड्रॉ हो रहा है, तो फर्स्ट में ही आप क्लिक करके बैंक को इंटीमेट कीजिए, स्टॉप करने, स्टॉप पेमेंट करने की कोशिश कीजिए। दूसरा साइबर क्राइम है कि अपने हर जगह साइबर क्राइम की ब्रांचेस खुल रही हैं पुलिस स्टेशन पे, वहाँ इंटीमेशन दीजिए। बैंक को इमीडिएट इंटीमेशन दीजिए, जिससे वो जो अमाउंट ट्रांसफ़र हुई है, अगर मान लीजिए आपने डिले किया तो कई अकाउंट्स तक बहुत दूर तक जा सकती है, लेकिन आपने इमीडिएट इंटीमेशन दी तो वो उसको स्टॉप कर सकते हैं, उसके पेमेंट को स्टॉप कर सकते हैं।
हम्म। जी जी। जी।
कहीं वो अकाउंट डिटेक्ट हो जाता है तो उसके अकाउंट को। फिर क्राइम है, ये क्राइम है, इसकी एफआईआर को लॉन्च कराइए।
हम्म हम्म।
अगर आप टाइम से इंटीमेशन नहीं देते हैं तो बैंक की कोई लाइबिलिटी नहीं है। एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आप कोई ओपीटी या लिंक शेयर करते हैं तो बैंक की कोई जिम्मेदारी नहीं है।
हम्म हम्म।
इसमें बैंक आपने अच्छा क्वेश्चन किया कि कई बार लोगों को भुगतान नहीं होते हैं, उसके पीछे कारण यही है क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन आपको नहीं देनी चाहिए थी आपने दी।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म वो आपने दी है।
अभी हमने केस डिसाइड किया है, एक ग्रामीण व्यक्ति ने अपना मोबाइल नंबर भी कनेक्ट नहीं किया था और आधार कार्ड भी अकाउंट से कनेक्ट नहीं किया था।
हम्म।
ग्रामीण व्यक्ति था और उसको पैसा निकालने के लिए कोई मोबाइल सिस्टम को भी यूज़ नहीं करता था, लेकिन उसके किसी ने अन्य अपना आधार कार्ड बैंक को दे दिया और मोबाइल नंबर दे दिया और अमाउंट विड्रा कर लिया।
जी। हम्म।
तो अब इसमें उपभोक्ता की कोई, हाँ, को जो गलती है बैंक की है, उन्होंने वेरीफाई नहीं किया।
बैंक क्या करेगा? यस।
आधार कार्ड में नाम रहता है, फोटो रहता है, थंब इंप्रेशन रहते हैं, मोबाइल नंबर मैं दूंगा तब आप मेरा तो हमने अभी कंपनसेशन दिलाया है उस किसान को कि आपकी इसमें कोई गलती नहीं है, टोटल नेग्लिजेंस बैंक का है और इसलिए कंपनसेशन।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब है कि आप सावधान हैं, आपने टाइमली कोई काम ठीक से किया है तो आपको कंपनसेशन मिल जाएगा। अदरवाइज आपने कोई ओटीपी शेयर किया है या लिंक शेयर किया है या आपने इन्फॉर्मेशन शेयर की है तो आपको वो बेनिफिट जो मिलना चाहिए, क्षतिपूर्ति नहीं मिल पाएगी।
वो नहीं मिल पाए।
आरबीआई की गाइडलाइन है इस पर कि किस तरह से करना।
जी, तो दर्शकों बिल्कुल बहुत अच्छी बात बताई है श्री गौतम चौरड़िया जी ने कि आरबीआई, भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी कहता है कि जानकार रहिए, सतर्क रहिए, तो आप बहुत सारे फ्रॉड से बच सकते हैं। लेकिन अगर आप फ्रॉड का शिकार हुए हैं तो पहले ये तय कीजिए कि आपकी गलती है। अगर आपकी गलती है तो उसमें बैंक कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अगर बैंक की तरफ से ये गलती हुई है तो आपका कंपनसेशन आपको ज़रूर मिलेगा। चौरड़िया जी हमारे साथ में बैठे हुए हैं, उन्होंने इसका उदाहरण भी दिया है कि उस किसान को भी उन्होंने पूरी तरह से कंपनसेशन दिलाया है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात, चाहे वो ऑनलाइन मार्केटिंग की हो या बैंकिंग फ्रॉड की हो, आपका जागरूक होना बेहद ज़रूरी है। जानकारियाँ अप टू डेट रखिए। आज उसी से संबंधित कार्यक्रम लेकर के हम आए हैं, इस कार्यक्रम को ध्यान से देखिए, आगे और भी महत्वपूर्ण बातें आपके लिए हैं। सर, अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि उपभोक्ता ने अपनी तरफ से पूरी जानकारी दी और उसको कंपनसेशन भी मिला। अब मैं आपने एक अधोसंरचना की बात की है, हम कैपिटल में रह रहे हैं, रायपुर में रह रहे हैं, लेकिन इस तरह की जो फ्रॉड्स हैं ये सब जगह हो रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र में भी नहीं हो रहे ये नहीं कहा जा सकता। आज वहाँ पर भी लोग मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, बैंक की सुविधा है, भारत सरकार ने सारी सुविधाएं दी हुई, तो उनको ये नहीं समझ में आता है कि अगर मेरे साथ किसी गांव में फ्रॉड हुआ है तो मैं उसके लिए कहाँ जाकर शिकायत करूँ।
आप एक तो जिस बैंक से संबंधित है उसको तत्काल सूचना दीजिए।
हम्म।
वहाँ के निकटतम थाने में जो आपके निकटतम हो वहाँ जाकर आप एफआईआर लॉन्च कराइए और बैंक को अपना खाता आगे कोई कार्रवाई ना करे इसलिए स्टॉप करने के लिए आदेश कीजिए।
ठीक है।
और क्राइम जब रजिस्टर्ड हो जाता है, एक केस में मैंने देखा था, एक रिटायर्ड कर्मचारी थे, उनके अकाउंट में 36 लाख रुपए आए।
हम्म। हम्म।
उन्होंने बार बार उनसे इन्फॉर्मेशन मांग के, ओटीपी मांग के 36 लाख रुपए उसके खाते से निकाल लिया गया।
अच्छा।
और उस स्थिति में हम कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि उन्होंने सारी ओटीपी शेयर की थी, जो पासवर्ड आता था वो शेयर करते रहे, जो मांगता रहा।
ओके। हम्म हम्म।
कई बार लोग मोबाइल नंबर चेंज करके, ओटीपी चेंज करके फिर निकालते रहते हैं। वो हमारे यहाँ जब आए तो हम उनको कोई सहायता नहीं दे सकते थे, लेकिन हमने उनसे कहा कि आप क्राइम रजिस्टर करा चुके हैं और वो व्यक्ति ट्रेस आउट हो चुके हैं जिन्होंने ये क्राइम किया था, तो उनके जितने अकाउंट्स में फ्रीज हुए हैं उसमें पैसा है, कोर्ट में जाकर आप आवेदन दीजिए जिससे कि जितनी राशि अभी जमा है कम से कम उतनी राहत आपको मिल जाएगी।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्राइम रजिस्टर कराया जाना इसलिए ज़रूरी है कि जिससे पुलिस भी एक्शन में आ सके और जो अपराधी है उन तक तत्काल पहुंच सके। अन्यथा जितना डिले करेंगे, मैंने पहला कहा कि जागरूकता और तत्परता दोनों जरूरी है।
हम्म। दोनों ज़रूरी, दोनों ज़रूरी,
अगर जागरूकता नहीं है और तत्परता नहीं है तो आप ज़्यादा नुकसान में आ सकते हैं। और इमीडिएट इन पर गांव के लोगों को आज ग्राम पंचायत है, वहाँ भी ऑनलाइन सिस्टम है, पुलिस को कंट्रोल रूम को बता सकते हैं, बैंक के कंट्रोल रूम को, और बैंक में इस तरह के फ्रॉड होने के बारे में भी उनके उपचार के सेंटर हैं, उनको भी इंटीमेशन दीजिए, इमीडिएट कंप्लेंट कीजिए, ऑनलाइन अवेलेबल है कि आप उनके कंप्लेंट कर सकते हैं।
बिल्कुल सही कहा। जी जी।
तो इससे सुविधा जनता को मिलेगी। और तत् मैं फिर कहूँगा, जितना जल्दी और तत्परता से करेंगे उन अपराधियों तक जल्दी पहुंचा जा सके।
हम्म। दर्शकों, बहुत महत्वपूर्ण बात आपको फिर एक बार बता दें कि आप तत्पर रहिए, जागरूक रहिए, सतर्क रहिए। एक और बहुत महत्वपूर्ण बात चौरड़िया जी ने अपनी चर्चा के दौरान कही है कि आपका जो मोबाइल नंबर है उसको बैंक के साथ में जोड़ के रखिए। अगर कहीं पे भी कोई फ्रॉड का आप शिकार हुए हैं तो उसके मैसेजेस आपके पास आए, इससे पहले कि आपका अकाउंट खाली हो जाए, आप उस उससे दुविधा से बच सकते हैं। सर, चूँकि समय कम भी है और कुछ महत्वपूर्ण बातें और आपसे करनी है कि अब ये जो राज्य आयोग है, उपभोक्ता विवाद आयोग है, प्रतितोष आयोग है, इसमें क्या कोई समय सीमा निर्धारित है कि इतने समय में उपभोक्ता को जो है इसका रिजल्ट मिल जाएगा?
जी।
और शुल्क के बारे में भी बताएँ।
बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने।
जी।
उपभोक्ताओं के कानून लाए ही इसीलिए गए हैं कि उनको तत्परता से न्याय मिले।
हम्म।
नॉर्मल या सामान्य नियम ये है कि तीन महीने में उनको फैसले मिलने चाहिए।
हम्म।
मान लीजिए कोई कॉम्प्लिकेटेड इशू वाला मामला है तो पाँच महीने में मिलना चाहिए, लेकिन बीच में कोरोना काल रहा दो साल, तो उससे कई बार डिस्टर्बेंस हुए, तो वो लक्ष्य पूरा नहीं कर पाए। कई बार न्यायाधीश कमीशन के अध्यक्षों की नियुक्ति नहीं हो पाई, विलंब हुआ। आप छत्तीसगढ़ में देखिए, अभी हम राज्य आयोग में कोशिश कर रहे हैं, हम तीन महीने से पाँच महीने के भीतर फैसले दे रहे हैं।
हम्म।
छत्तीसगढ़ एक ऐसा राज्य है जहाँ तत्परता से प्रयास किए जा रहे हैं, प्रयास किए उसमें हमें अधिवक्ताओं का, पक्षकार का भी सहयोग चाहिए।
प्रयास किए जा रहे हैं, बहुत
नोटिस की तामीली समय पे हो, क्योंकि उसके बिना, पक्षकार को सुने बिना कोई फैसले नहीं किए जा सकते।
नहीं होते जी।
तो सारी तकनीकियों को भी ध्यान में रखें तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि छः महीने पाँच महीने के भीतर फैसले किए जा सकते हैं।
शुल्क के बारे में बता दें सर।
शुल्क देखिए, पाँच लाख तक तो कोई शुल्क भुगतान करना नहीं है, और इतनी कम शुल्क रखी सरकार ने इसमें कि पाँच लाख से दस लाख तक के मात्र पाँच सौ रुपये की फीस में आप पूरा मामला लड़ सकते हैं, और करोड़ों रुपए के मामले तक के सात हज़ार पाँच सौ रुपये मैक्सिमम फीस है।
अरे वाह, सात हज़ार पाँच सौ।
पाँच सौ मैक्सिमम जो नेशनल कमीशन में करोड़ों के मामले पेश होते हैं उसमें।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
तो आप सोचिए इतना कम पैसा में आपको मामला लड़ने की क्षमता है। फिर लीगल एड विधिक सहायता उपलब्ध है, कोई गरीब है नहीं लड़ सकता तो वो फीस भी सरकार देगी, पाँच सौ हज़ार रुपये भी नहीं दे सकते। उनके मामले को लड़ने के लिए वकील भी लगाएँगी। हेल्प डेस्क सेंटर बना रखे हैं जहाँ विधिक सहायता के जैसा होता है, सहायता केंद्र एवं राज्य आयोग में भी बना रखा है हमने ऑफिस में, और जिला आयोग में भी किसी को असुविधा तो चेयरमैन से मिलकर अपनी समस्या रख सकता है, तो वो उनको विधिक सहायता देंगे।
बिल्कुल। हम्म। तो दर्शकों, आपने जाना कि समय सीमा मैक्सिमम छः महीने के अंदर आपको आपकी जो शिकायत है उसका निवारण हो जाता है और शुल्क इतना कम है कि आप सोच भी नहीं सकते। करोड़ों का भी अगर मामला है तो उसकी अधिकतम सीमा सात हज़ार पाँच सौ रुपये है और ये इतना सुविधाजनक है कि अगर हम इसका लाभ लेते हैं तो कहीं ना कहीं हम उस तमाम नुकसान से बच सकते हैं जिसको हम सोच के घबरा जाते हैं। सर, कार्यक्रम का अंतिम पड़ाव है, चलते चलते की मैसेज के रूप में आप हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे बड़ा जो पावर है बोलते हैं, शक्ति जो है, ज्ञान है, नॉलेज, और नॉलेज को इम्प्लीमेंट करने की इच्छा शक्ति। ज्ञान है और मैं उसका उपयोग ना करना चाहूँ तो भी वो कोई काम का नहीं है। तो आज ग्रामीण क्षेत्रों में भी सब पढ़े लिखे लोग हैं, शिक्षा ने अच्छा विकास किया, देश में बहुत साक्षरता बढ़ी है।
जी जी।
तो ग्रामीण लोगों को अपने अधिकारों को पहले जानना चाहिए कि हमारे अधिकार कहाँ हैं, किस एक्सटेंट तक है। और मान लीजिए उनको नहीं पता है तो इतने साधन ना आज हो गए हैं कि यूट्यूब है, हमारे पास उपभोक्ता केंद्र हैं, विधिक सहायता केंद्र हैं जो उच्च न्यायालय के और राज्य केंद्रित सर्वोच्च न्यायालय के माध्यम से चलते हैं।
अपनी जानकारियाँ बढ़ाते रहें, उसका पूरा भरपूर उपयोग करें, लेकिन सद्भावना और नैतिकता के साथ, क्योंकि आप फ्रॉड करके खुद आएँगे तो स्वच्छ हाथों से नहीं आता, उसको न्याय नहीं मिल सकता।
नहीं मिलता है। बहुत अच्छी बात आपने बताई सर, और उपभोक्ताओं की समस्या और उनका कानूनी समाधान, इस महत्वपूर्ण विषय पर आपने अपनी उपस्थिति देकर हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, आपने मुझे अवसर दिया।
और दर्शकों, आपसे इस वादे के साथ अनुमति लेते हैं कि कार्यक्रम की अगली कड़ी में एक और महत्वपूर्ण विषय के साथ आपसे करेंगे आपकी बात। तब तक के लिए नमस्कार।
मेरी अपनी सबकी है ये, मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें।